तो गाइज़ आज हम आपको लीची से बीज निकालने के दो ज़बरदस्त तरीके बताने वाले हैं। अब बात आती है कि लीची से आखिर बीज निकालना ही क्यों है। कई बार क्या होता है कि हमको कुछ ऐसी रेसिपी बनानी होती है जिनमें हमें बिना बीज की बिल्कुल साबुत लीची चाहिए होती है, इस वजह से भी हमें बीज निकालना होता है। और दूसरा रीज़न ये होता है कि जैसे हमें मेहमानों को लीची सर्व करनी है तो हम इस तरह से सीधे सीधे अगर लीची सर्व करते हैं तो वो घंटे भर तक छीलेंगे, फिर उससे जो थोड़ा बहुत रस होता है वो टपकने लगता है, छीलेंगे वो, और बहुत टाइम लगता है। लेकिन आप जिस दो तरीके से मैं आपको लीची छीलने का मेथड बताऊंगी, उससे अगर आप लीची सर्व करते हैं तो मेहमानों को देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा, एकदम अट्रैक्टिव लगेगा और सीधे-सीधे मेहमान हो या आपके बच्चे हों बहुत ही आसानी से लीची को खा सकेंगे। और ज़रूर वो यकीन मानिए देख कर कहेंगे कि आप उनको आपका ये अंदाज़ बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम लीची को छीलने के और गुठली निकालने के दो तरीके जान लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डंठल में लीची आती है इस तरह से। तो मैंने लीची को तोड़ लिया है। तो इस समय गर्मियों का सीज़न है, लीची बहुत आ रही है, बड़े-बड़े साइज़ की आ रही है और लीची गर्मियों में बहुत फ़ायदा करती है, ज़रूर खाना चाहिए। तो हम इस तरह से लीची लेंगे और जो इसका ऊपर का थोड़ा सा हिस्सा है इसको हम चाकू की मदद से या हाथों की मदद से भी आप इसको छील सकते हैं। तो हम यहाँ पर हाथों की मदद से ही छील लेते हैं क्योंकि इसका छिलका जो है बहुत ही आसानी से उतर जाता है। तो आपको इसका छिलका जो है सिर्फ आधा ही उतारना है, यानी कि पूरी लीची का छिलका नहीं उतारना है, तभी ये अट्रैक्टिव लगेगी। अब आपको चाकू की नोक से, या आपके यहाँ कोई पतली चाकू हो जिसकी नोक बहुत ही पतली हो तो आप वो भी ले सकते हैं। तो फिलहाल मेरे यहाँ ऐसी चाकू नहीं है तो मैं मोटे नोक वाली ही चाकू ले रही हूँ। तो ये जो बीज होता है ऊपर जड़ में चिपका रहता है, तो आपको इसको किनारे चारों तरफ से चाकू की मदद से अलग कर देना है, यानी कि जो ऊपर ऊपर जहाँ ज्वाइंट है आपका बीज, लीची का बीज, उसको आपको अलग कर देना है और हाथों की मदद से इसके बीज को निकाल लेना है। तो ये देखिए कितनी लुक सुंदर लग रहा है इसका, और बीज भी आपका निकल गया है, बिल्कुल साबुत लीची है। तो मैं आपको और भी निकाल करके दिखाती हूँ ताकि आप अच्छे से देख सकें। तो फिर से देख लीजिए आप, तो आपको इस तरह से छिलके उतार देने हैं, आधा ही छिलका उतारिएगा, इस तरह से आप आधा छिलका उतार दें। और जो ऊपर का पार्ट है इसको आप चाकू की मदद से इस तरह से घुमाते हुए, गोल गोल घुमाते हुए इसके जॉइंट को आप अलग कर दें। तो अगर पतली चाकू है तो बहुत ही अच्छे आसानी से, ज़्यादा अच्छे से हो जाता है सफाई से। तो इस तरह से आप इसको अलग कर दीजिए और फिर हाथों की मदद से या कोई चिमटी हो, चिमटी की मदद से आप इसके बीज को अलग निकाल लें। तो ये देखिए कितने बढ़िया लुक में हमारी लीची छिल रही है और इसका बीज निकल रहा है।
तो इस तरह से आप लीची के बीज को निकालकर अपने मेहमानों को या बच्चों को डेकोरेट करके उनको सर्व कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा पहला तरीका। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से इसका बीज निकल गया है। तो चलिए अब हम अपना दूसरा तरीका जान लेते हैं कि आपको किस तरह से गुठली निकालना है। तो दूसरे तरीके में आपको लीची लेनी है और इसका जो छिलका है आपको पूरा ही निकाल देना है। अभी हमने आधा छिलका उतारा था, अब आपको पूरा छिलका उतारना है। अब आपको चाकू की नोक से इसका जहाँ बीच का ज्वाइंट होता है ऊपर ले जाते हुए नीचे की तरफ एक चीरा लगाना है। ऊपर से पूरा नीचे की तरफ एक चीरा आपको लगाना है और इसको आपको इस तरह से खोल देना है। चीरा लगाने से ये जो गुठली है बहुत आसानी से निकल जाएगी और फिर आप इसको बस निकाल करके ज्वाइंट करके इस तरह से रख दें। तो देखने में बिल्कुल साबुत लगेगी कि इसका बीज गायब है, लेकिन लीची बिल्कुल साबुत रखी हुई है। तो एक बार मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। तो आपको छील करके बिल्कुल एक छोटा सा हल्का सा चीरा लगाना है और इसको खोलना है और इसके बीज को आपको हाथों की मदद से निकाल देना है। ये देखिए कितनी बढ़िया तरीके से हमारी जो लीची है उसका बीज निकल गया है। तो हमने आपको दोनों तरीकों से लीची को बीज को निकालना बताया है। ये देखिए बिल्कुल लग रही है ना कि साबुत लीची रखी हो। तो इस तरह से आप बच्चों को, मेहमानों को सर्व कर सकते हैं और दोनों ही स्टाइल बहुत ही देखने में सुंदर लग रही हैं, लुक अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से अगर आप चाहें तो बच्चों को, मेहमानों को डेकोरेट कर सकते हैं, जिससे उन्हें खाने में भी झंझट नहीं लगता है, वरना जो है बहुत बोरिंग लगता है। इस तरह से अगर आप सर्व करेंगी तो देखने में भी सुंदर लगता है। तो जैसे ये है तो मेहमान इसको इस तरह से इसके पल्प को, अंदर के पार्ट को निकाल लेंगे, छिलका जो है अलग कर लेंगे और इसको खा सकते हैं। तो इसी तरह से आप लीची को बढ़िया सर्व कर सकते हैं गुठली निकाल करके और रेसिपी में भी यूज कर सकते हैं। लीची की बहुत सारी रेसिपी बनती हैं। लीची से जेली बनाई जाती है, उसमें तो खैर साबुत लीची का यूज़ नहीं होता है, लेकिन सब्जी भी बनती है लीची की, उसमें और भी काफ़ी रेसिपी बनती हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।